दोस्तों नमस्कार, जैसा कि आप देख पा रहे हैं हमारी टीवी के ऊपर यहाँ पे नो सिग्नल लिख करके आ रहा है। तो फ्रेंड्स, नो सिग्नल से आप काफ़ी परेशान हो जाते हैं। मैं आपको आसान तरीके से बताऊंगा कैसे आपको डिश को सेट करना है और किस तरह से आप बहुत ही आसानी से अपनी डिश को सेट कर पाएंगे। तो इसके लिए फ्रेंड्स आपको करना क्या है, सबसे पहले आपको रिमोट से सिग्नल बटन को प्रेस करना है। तो जैसे ही फ्रेंड्स आप सिग्नल बटन को प्रेस करेंगे तो आपके सामने इस तरह से विंडो ओपन हो जाएगी। अब फ्रेंड्स आप यहाँ पे देख पा रहे हैं, यहाँ पे फ्रिक्वेंसी भी पड़ी हुई है ऊपर जीरो सत्तानवे पचास, नीचे ट्रांस फ्रीक्वेंसी भी पड़ी हुई है ग्यारह एक सौ सत्तर, सिंबल रेट भी पड़ा हुआ है उनतीस हज़ार पाँच सौ। और यहाँ पे फ्रेंड्स हमें जो सिग्नल है इंटेंसिटी भी हमें जीरो जीरो दिखाई पड़ रही है और सिग्नल क्वालिटी भी जीरो जीरो दिखाई पड़ रही है। तो दोस्तों जैसा कि आप देख पा रहे हैं यहाँ पे हमारी सिग्नल इंटेंसिटी और सिग्नल क्वालिटी दोनों ही जीरो दिखाई पड़ रही हैं। दोस्तों जीरो क्यों दिखाई पड़ती हैं, इन्हें आप कैसे बढ़ा सकते हैं, इसका कारण मैं आपको बताऊंगा। दोस्तों इसके तीन कारण होते हैं। जो हमारी सिग्नल इंटेंसिटी और सिग्नल क्वालिटी जीरो होती है, या तो दोस्तों हमारे बॉक्स में खराबी है, या फिर फ्रेंड्स हमारा जो कनेक्टर है वो कनेक्टर ख़राब है, और या फिर फ्रेंड्स हमारी केबल कहीं से डैमेज है, कहीं से टूटी हुई है, या फिर फ्रेंड्स हमारी एल एम बी ख़राब है। ये तीनों में से दोस्तों कनेक्टर, केबल या एल एम बी तीनों में से अगर कोई चीज़ भी ख़राब होती तो हम हमें यहाँ पे सिग्नल क्वालिटी और सिग्नल इंटेंसिटी दोनों जीरो जीरो दिखाई पड़ेंगी। तो दोस्तों ये आपको अच्छी तरह से समझ लेना होगा कि अगर हमारा दोनों ये यहाँ पे जीरो जीरो दिखाई पड़ रहे हैं तो हमारे केबल में या कनेक्टर में या एल एम बी के अंदर कोई ना कोई प्रॉब्लम है, तभी ये हमारा जीरो जीरो शो कर रहा है। तो मैं दोस्तों आपको लाइव प्रूफ के साथ दिखाता हूँ। ये देखिए फ्रेंड्स, ये हमारा केबल का वायर है और ये हमारी एल एम बी है। इसको मैंने बॉक्स से कनेक्ट कर रखा है। अब फ्रेंड्स मैं जैसे ही एंटीना केबल इसमें लगाऊंगा, अगर ये कनेक्शन हमारा हो जाएगा, यहाँ पे हमारा डिस्क छाता वगैरह बिल्कुल कुछ भी नहीं है, तुरंत यहाँ पे सिग्नल आने स्टार्ट हो जाएंगे। आप देखिएगा, इसको मैंने जैसे दोस्तों इसमें लगा दिया है और ये देखिए फ्रेंड्स, इंटेंसिटी हमारी छियासी परसेंट आ चुकी है, क्वालिटी भी हमारी चार परसेंट आ चुकी है। और जैसे फ्रेंड्स मैं इसको निकाल रहा हूँ, आप देखिएगा, और ये तुरंत ही दोस्तों ख़त्म हो जा रही है। तो फ्रेंड्स अगर ये कनेक्शन आपका सही होता है तो आपको यहाँ पे सिग्नल इंटेंसिटी आपको पूरी दिखाई पड़ेगी, सिग्नल क्वालिटी आपको चार पाँच दिखाई पड़ेगी। ये बात आपको बिल्कुल हंड्रेड परसेंट करेक्ट हो जानी चाहिए कि अगर हमारे इसमें कोई प्रॉब्लम होती है तो हमें यहाँ पे जीरो जीरो प्रॉब्लम आएगी। अगर ये दोस्तों हमें अच्छी तरह से लगी हुई होगी तो फ्रेंड्स आपको यहाँ पे सिग्नल क्वालिटी चार के आसपास दिखाई पड़ेगी।
अब फ्रेंड्स अगर यह इतना आपका आ रहा है तो इसका मतलब जो है आपका एंटीना सही से सेट नहीं है, आपको एंटीना को सेट करना होगा। अब एंटीना कैसे सेट करेंगे उसके लिए फ्रेंड्स मैं आपको बताता हूँ। तो चलिए फ्रेंड्स मैं इसको निकाल देता हूँ। ये दोस्तों मैंने आपको दिखाने के लिए लगाया था यह कि आपका ये एलएमबी चाहे आपका डिस्प्ले लगा हो चाहे ना लगा हो, कोई भी फ्रिक्वेंसी पड़ी हो और आपके ये इंटेंसिटी है इस पर आ जाएगी और सिग्नल क्वालिटी भी चार के चार पाँच के आसपास आपको शो करने लगेगी। तो फ्रेंड्स इस तरह से अगर आपके बॉक्स में प्रॉब्लम आ रही है तो आपको केबल चेक करना है, एलएमबी को चेक करना है, कनेक्टर को चेक करना है। कनेक्टर ख़राब हो, जंग लगा हो तो उसको आपको चेंज कर देना है। अब जब फ्रेंड्स आपके सामने इस तरह से आ जाए, और जब फ्रेंड्स आपके सामने इस तरह से सिग्नल क्वालिटी चार पाँच के आसपास आने लगे तो आपको रिमोट से मेनू बटन को प्रेस करना है और आपको प्रोग्राम सेटअप के ऊपर आ जाना है। अब प्रोग्राम सेटअप पे आप ओके करेंगे। अब ऐड न्यू प्रोग्राम पे आ जाना है। ऐड न्यू प्रोग्राम को ओके करेंगे। अब फ्रेंड्स यहाँ पे आपको फ्रीक्वेंसी डालनी है। सबसे ऊपर फ्रीक्वेंसी आपको डालनी है जीरो सत्तानवे पचास, जीरो सत्तानवे पचास। इसको आपको दोनों जगह पे डाल देना है। ये फ्रेंड्स आपको दोनों जगह पे डाल देना है। उसके नीचे आना है आपको ट्रांस फ्रीक्वेंसी के ऊपर। यहाँ पे आपको दोस्तों डालना है ग्यारह जीरो नब्बे। ये दोस्तों हमारी dd free dish की सबसे स्ट्रांग टीपी होती है, जिसपे हमें सबसे ज़्यादा सिग्नल मिलते हैं और बहुत आसानी से हमें सिग्नल मिल जाता है। ये दोस्तों ट्रांस फ्रीक्वेंसी जो हमें डालनी है ग्यारह जीरो नब्बे। ये दोस्तों हमें ग्यारह जीरो नब्बे ट्रांस फ्रीक्वेंसी डाल देनी है। उसके नीचे हमारा सिंबल रेट है, इस पर हम आएंगे। सिंबल रेट पे आने के बाद यहाँ पे हम दोस्तों डाल देंगे उनतीस हज़ार पाँच सौ। ये देखिए फ्रेंड्स यहाँ पे हमारे सिग्नल आ चुके हैं, आप देख पा रहे हैं यहाँ पे हमारे सिग्नल आ चुके हैं। चूँकि हमारा एंटीना पहले से ऑलरेडी सेट है इसलिए दोस्तों यहाँ पे सिग्नल आ चुके हैं। अगर आपके यहाँ पे सिग्नल नहीं आते हैं तो आपको फ्रेंड्स एंटीना को दाएं बाएं ऊपर नीचे अप डाउन करके आपको सिग्नल लाना होगा, तभी आपके चैनल स्कैन हो पाएंगे। ये दोस्तों हमारी dd free dish की सबसे स्ट्रांग टीपी है ग्यारह जीरो नब्बे। इसके बाद दोस्तों हमारी जो दूसरी टीपी है ग्यारह चार सौ सत्तर, ये दोस्तों हमारी dd free dish की सबसे वीक टीपी है। अगर इस पर हमारे सिग्नल नहीं आएंगे तो दोस्तों हमारे सारे चैनल भी नहीं आएंगे। तो दोस्तों हम इसको भी एक बार हम डाल करके चेक कर लेते हैं। देखिए फ्रेंड्स यहाँ पे हमारे पैंसठ परसेंट सिग्नल आ रहे हैं। अब दोस्तों हम डालते हैं यहाँ पे ग्यारह चार सौ सत्तर। ये देखिए फ्रेंड्स ग्यारह चार सौ सत्तर डाल दिया। अब इस पे दोस्तों आप देख पा रहे हैं सिग्नल हमारे बहुत काम आ रहे हैं, तेईस चौबीस पच्चीस परसेंट के आस पास पास आ रहे हैं।
इस पे दोस्तों हमारे सिग्नल बहुत कम आ रहे हैं, अट्ठारह, उन्नीस, बीस के आसपास आ रहे हैं। तो दोस्तों इस कंडीशन में हमारे जो केवल चैनल स्कैन होंगे वो पहली टीपी के होंगे, बाकी दोस्तों हमारे सारे चैनल नहीं आएंगे। तो दोस्तों हमें ग्यारह चार सौ सत्तर के ऊपर
आपको अच्छे से डिस्को सेट करना है।
तभी दोस्तों हमारे पूरे सिग्नल आएंगे और जब पूरे सिग्नल आएंगे तभी हमारे पूरे चैनल चलेंगे। इसके लिए फ्रेंड्स हमें करना क्या होगा, हमें छत के ऊपर जाना होगा और डिस्क को हल्का सा जो है हमें दाएं बाएं अप डाउन करके मूवमेंट करना होगा। हमें दोस्तों कोशिश करनी होगी कि इस टीपी के ऊपर हमें सिग्नल बढ़ाना है। इसके बाद दोस्तों हमें जो दूसरा काम करना है वो है एलएमबी का स्क्रू एंगल। आपको एलएमबी का स्क्रू एंगल घुमा करके एडजस्ट करना होगा। आपको एलएमबी का स्क्रू एंगल इस तरह से एलएमबी होती है, आपको उसको घुमाना होगा, इस तरह से स्क्रू एंगल घुमा करके आपको सेट करना होगा। जहां पे आपका सबसे ज़्यादा सिग्नल आता है वहीं पे आपको एलएमबी को रोक देना होगा। ऐसा अगर आप करेंगे तो आपके सिग्नल यहाँ पे पूरे पूरे आ जाएंगे। चलिए फ्रेंड्स, मैं आपको इस टीपी के ऊपर सिग्नल बढ़ा करके दिखाता हूँ कि कैसे इस टीपी के ऊपर सिग्नल बढ़ते हैं। ये देखिए फ्रेंड्स, जैसे ही मैंने एलएमबी को घुमाया यहाँ पे हमारे सिग्नल बढ़ चुके हैं। अब फ्रेंड्स हमें करना क्या है, इतना करने के बाद दोस्तों हमें मेनू बटन से बैक हो जाना है। बैक होने के बाद हमें आ जाना है एडिट प्रोग्राम के ऊपर, एडिट प्रोग्राम पे आना है और उसके बाद दोस्तों डिलीट ऑल प्रोग्राम कर देना है। सारे चैनल हमें यहाँ से डिलीट कर देने हैं। अब इसके बाद दोस्तों फिर हमको मेनू बटन प्रेस करना है, प्रोग्राम सेटअप पे आना है और इसको ओके कर देना है। अब फ्रेंड्स आ जाना है ऑटो स्कैन के ऊपर। ऑटो स्कैन पे आएंगे, यहाँ पे फ्रीक्वेंसी डालेंगे हम जीरो सत्तानवे पचास, जीरो सत्तानवे पचास दोनों जगह पे। दोस्तों हमें दोनों जगह पे जीरो सत्तानवे पचास, जीरो सत्तानवे पचास फ्रीक्वेंसी डाल लेनी है। इसके बाद हमें रिमोट से ओके बटन प्रेस कर देना है। अब फ्रेंड्स आप देख पा रहे हैं यहाँ पे हमारा बॉक्स स्कैनिंग मोड पे आ चुका है और हमारे चैनल स्कैन होना
स्टार्ट हो चुका है। अब फ्रेंड्स अगर आपके बॉक्स में भी इस तरह की प्रॉब्लम आ रही है तो आप ऐसे ही ठीक कर सकते हैं।
ये देखिए फ्रेंड्स हमारे चैनल आने लगे हैं। पहले टीपी पर अठारह चैनल हमें मिल चुके हैं। दूसरी टीपी पर हमें दोस्तों फिर अठारह चैनल मिले हैं, टोटल छत्तीस चैनल हो चुके हैं। तीसरी टीपी ग्यारह पाँच सौ दस, इस पे दोस्तों हमें चैनल मिल चुके हैं। टोटल हमारे छिहत्तर चैनल हो चुके हैं, ग्यारह पाँच सौ पचास। इस तरह से फ्रेंड्स आप देख सकते हैं टोटल हमारे यहाँ नाइन्टी फोर चैनल आए हैं। एक टीपी हमारी स्कैन नहीं हुई थी ग्यारह एक सौ सत्तर, तो इसको दोस्तों हमने मैनुअल स्कैन किया है। मैनुअल स्कैन कैसे करते हैं अगर आपको जानना है तो कमेंट बॉक्स में कमेंट करें, मैं इस पर वीडियो बना दूंगा।
दोस्तों अगर वीडियो आपको अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें। वीडियो देखने के लिए आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद।